अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपकी होस्ट कायनात चौहान। Welcome करती हूं आपको Star With Venus में। जैसा कि आपको पता है, हर वीक हमारे साथ कोई ना कोई एक्टर, सिंगर, सेलिब्रिटी, स्टार कोई ना कोई मौजूद होता है। इसी तरह आज हमारे साथ एक बहुत ही अच्छे एक्टर मौजूद हैं। वो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कर भी चुके हैं और अभी कर भी रहे हैं। तो आइए हम उन्हें welcome करते हैं और उनसे बातचीत करते हैं। तो welcome करते हैं अफनान को। जी अस्सलाम वालेकुम अफनान, कैसे हैं आप?
अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। लाइफ कैसी चल रही है?
लाइफ बहुत अच्छी चल रही है और थोड़ी बिजी, थोड़ी काम, इसी तरह से गुजर रही है बस।
और जो अभी हमारा जो पेंडेमिक चल रहा है ये, तो इसके हवाले से?
इसके हवाले से काम थोड़ा सा स्लो हुआ था, लेकिन अब है कि आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा फ्लो हो रहा है।
हम्म
कुछ चीज़ें आई थी बीच में जिनकी वजह से थोड़ा सा काम स्लो हुआ, लेकिन फिर अल्लाह ने, अल्लाह का शुक्र है कि सारी चीज़ें सेट होने लगी और आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह ताला आ जाएंगी ट्रैक पे।
हो जाएंगी।
हम्म।
अच्छा अफनान, क्योंकि हम दोनों एक प्रोजेक्ट कर भी चुके हैं, को एक्टर्स रह चुके हैं, तो इसलिए मुझे पता है <laughs> आपकी एक्टिंग का, इसीलिए मैं <laughs> मेरा तो मुझे ये बताएं कि वो तो हमने किया था प्रोजेक्ट, माशाल्लाह मैंने उसमें आपका कैरेक्टर भी देखा था, बहुत अच्छा था।
जी बिल्कुल, आप मेरे से बिल्कुल बिल्कुल जी, मुझे आपका भी पता है बिल्कुल।
छिचोरे से लड़के बने हुए थे ना, है ना?
Thank you. जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
<laughs> तो वैसे हैं <laughs>
और आप आप काफ़ी, नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं हूँ, लेकिन आप काफ़ी डिसेंट थी उसमें। आपका अ, मदिया जी के साथ बहुत अच्छा कैरेक्टर था उसमें।
जी।
लेकिन नहीं, मैं ऐसा लाइफ में ऐसा नहीं हूँ, मैं बड़ा सुलझा हुआ टाइप का लड़का हूँ, लेकिन ये कि लाइफ मेरी बड़ी लवली लाइवली टाइप है।
हम्म
मैं लाइफ को बड़ा एंजॉय करता हूँ, खुश रहता हूँ। और मेरे इर्द गिर्द जो मेरे दोस्त हैं, जैसे आप हो गई हैं, और भी मेरे मीडिया के दोस्त हैं, उसके अलावा और जो पुराने बचपन के कुछ दोस्त हैं, तो उनका भी मैं बड़ा ख्याल रखता हूँ और बस लाइफ को एंजॉय करता हूँ, खुश रहता हूँ। मैं आपको बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी अच्छी सी चीज़ बताता हूँ कि मैं अकेला भी अगर कभी लाइफ में अपनी होता हूँ ना, मसलन गाड़ी ड्राइव कर रहा हूँ या घर में मैं अकेला हूँ, तो मैं उस वक्त भी बोर नहीं हो रहा होता।
हम्म
उसके लिए भी मैं अपने अरीब करीब कोई ना कोई एंटरटेनमेंट ढूंढ लेता हूँ। मसलन मिसाल के तौर पर अगर घर में मैं अकेला हूँ तो it's totally depend on my mood, कोई भी म्यूजिक मैं सुन सक सुन लेता हूँ। नुसरत अली खान साहब का, I am a very big fan of Nusrat Ali Khan साहब, सजाद अली, जुनैद जमशेद, तो कोई म्यूजिक मैं सुन लेता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
या कोई एक्टिविटी, सबसे ज़्यादा मसलन लोगों को भी पता ही है फील्ड में जो है कि अगर मैं शोबिज़ में नहीं होता तो मैं क्रिकेटर होता, तो मैं क्रिकेट खेलने लग जाता हूँ भांजों के साथ, बाहर दोस्तों के साथ, तो मैं बोर नहीं हो रहा होता अपनी लाइफ में।
अच्छा, अपनी लाइफ को अच्छा चिल गुजारते हैं, खुश रहते हैं,
अच्छा चिल, हर टाइम को, हर वक्त को, मसलन फैमिली के साथ हो या दोस्तों के साथ हो, एंजॉय कर रहा होता हूँ।
खुद भी खुश रहते हैं और दूसरों को भी खुश रखते हैं।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, वो आप देख सकती हैं मैं अभी भी खुशी हूँ।
तो ऐसे तो आपके दोस्त वगैरह बहुत होंगे, है ना?
बहुत ज़्यादा दोस्त हैं, बहुत ज़्यादा दोस्त हैं। कभी कभार तो मसलन ऐसा होता है कि मैं अगर कभी फैमिली के साथ कहीं शॉपिंग पे जाता हूँ तो मेरी फैमिली वाले परेशान हो जाते हैं, वहाँ कोई ना कोई मिल जाता है। मेरे फादर को हमेशा मुझसे शिकायत रहती है कि मैं कहीं भी किसी आउट ऑफ मसलन जहाँ मेरी रिहाइश है उसके अलावा अगर मैं आउट ऑफ एरिया भी जाऊँ तो वहाँ पे भी कोई ना कोई मिल जाता है, मुझे कहता है कैसे अफनान आप ठीक ठाक हैं?
हम्म।
जी बिल्कुल,
यानी पूरे कराची शहर में है ऐसा है।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की ने इज्जत दी हुई है, बस है, ऐसा हो जाता है इत्तेफाक।
माशाल्लाह माशाल्लाह, नहीं बहुत अच्छी बात है। कहते हैं कि जिनके साथ बहुत अच्छे दोस्त हो ना, वो अच्छी ज़िंदगी रहती है, क्योंकि आप उनसे बातें भी शेयर कर लेते हैं और अच्छे मुखलिस दोस्त होते हैं जो।
जी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन मेरा एक मानना यह है कि एक बहुत बड़ी गहरी सी बात है कि जो बंदा अपना ख्याल रख सकता है वो सबका ख्याल रख सकता है।
हम्म।
तो मेरी आदत है कि मैं अपना भी ख्याल रखता हूँ तो अपने दोस्तों का भी। मसलन एक मिसाल है कि अगर किसी मेरे दोस्त को कोई तकलीफ हो, कोई परेशानी हो, तो मैं उसको कहता हूँ कि यार ट्वेंटी फोर आवर्स मेरा नंबर ऑन है और मैं अवेलेबल हूँ, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो मैं कर सकता हूँ, मैं बिल्कुल हाजिर हूँ एनी टाइम। नहीं कर सकता हूँ तो साफ बोल दूंगा।
अरे वाह।
बिल्कुल। और ये बिल्कुल सही है, फैक्ट है, ये सच बात है।
अच्छा, कई
ये सिर्फ कहने की हद तक नहीं कि मैं किसी जगह इंटरव्यू दे रहा हूँ तो मैं बात करूँ, ये ऐसा है, आप मुझे आजमा भी सकते हैं इस तरह से।
बहुत अच्छी। हम्म। <laughs> बहुत अच्छी बात है ये तो, वरना कई लोग आसरा दे देते हैं ना।
जी बिल्कुल ऐसा है, बहुत सारा ऐसा मेरी सा, साथ भी हुआ है, बहुत दफ़ा बिल्कुल हुआ है कि जिससे आप उम्मीद लगा के बैठे हुए हों, वक्त पे वो जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा होता है, बिल्कुल ऐसा होता है,
हुआ है। हरी झंडी कहते हैं ना जिसे, हरी झंडी दिखा <laughs> हरी झंडी दिखा देते हैं। सही।
बिल्कुल।
तो माशाल्लाह काफ़ी प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं, और अब जो हमारे आपके आने वाले हैं प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में कुछ डिस्कस करें।
माशाल्लाह माशाल्लाह काफ़ी किए हुए भी हैं और चल भी रहे हैं, कुछ की मीटिंग्स भी हैं। आ, अगर देखा जाए तो आने वाले कुछ हैं अभी जो हमारे माशाल्लाह बड़े मशहूर एक डायरेक्टर हैं मोहसिन मिर्ज़ा साहब, उनके साथ अभी चल रहा है एक निजी चैनल के लिए बात, एक अच्छा करेक्टर उन्होंने ऑफ़र किया है। अफ़ान वहीद के भाई का, छोटे भाई का करेक्टर, मैं बड़ा कीन हूँ उसको करने के लिए और बड़ी उन्होंने मुझसे डिस्कशन की है।
हम्म।
एक और प्रोजेक्ट है एक और निजी चैनल के लिए, वो भी बहुत अच्छा है, वो फैसल कुरैशी साहब के साथ के है। और मैंने अभी एक रिसेंटली मेरे एक चैनल पे चल रहा है प्रोजेक्ट, ड्रामे का नाम बता देता हूँ, लोग क्या कहेंगे।
हम्म।
मैंने आठ साल के बाद फैसल भाई के साथ दोबारा काम किया और बहुत इन्जॉय किया।
काम
उन्होंने मेरी एक्टिंग को और मैंने उनको, खैर फैसल भाई को तो मसलन उनसे तो हम सीख ही रहे हैं, आ, लेकिन फैसल भाई ने मुझे कहा कि मेरे काम में आठ साल के मुकाबले में और अब बहुत ज़्यादा चेंज आ गया, बहुत फ़र्क आ गया है, मसलन ग्रिप अच्छी हो गई है।
बिल्कुल।
मैंने कहा सर भाई सीख रहा हूँ अभी, बस कोशिश कर रहा हूँ।
माशाल्लाह, खैर छोटा मुंह बड़ी बात हो जाएगी, वो तो वैसे ही माशाल्लाह बहुत अच्छे एक्टर हैं, सीख सारी ज़िंदगी हम उनसे सीख सकते हैं और सीखने को मिलता है। मेरे साथ हम मैं भी उनके साथ एक प्रोजेक्ट में थी, तो थोड़ा एक नर्वसनेस तो होती है, आप किसी सीनियर एक्टर के साथ एक्टिंग कर रहे होते हैं तो होती है, और मेरा तब स्टार्ट था, तो सामने फैसल सर थे, तो खैर उन्होंने ऐसा लगने ही नहीं दिया कि वो कोई बड़े कोई एक्टर है ना, बहुत पोलाइटली उन्होंने काम किया और समझाते थे कि ऐसा करना है, और बहुत अच्छा सीन करवाते थे।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
आपको लगेगा नहीं कि आप खुद फर्स्ट टाइम उनके साथ काम कर रहे हो।
बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं एक निजी चैनल का प्रोजेक्ट कर रहा था झूठ, उसमें बुशरा आपा लिविंग लेजेंड है हमारी।
बिल्कुल।
आ, मेरी वालदा का करेक्टर कर रही थी और अनवर इकबाल साहब मेरे फादर का करेक्टर कर रहे थे। मैं जब सेट पे गया, मुझे पहले नहीं पता था कि बुशरा आपा मेरी वालदा का करेक्टर कर रही हैं, लेकिन जब मैं सेट पर गया तो आप यकीन नहीं माने, मैंने जब देखा कि बुशरा आपा मेरी वालदा, तो मैंने स्क्रिप्ट पूरा याद कर लिया। अच्छा, मेरे साथ हुआ क्या, मैंने उनकी लाइनें भी याद कर ली।
हम्म।
अब जब हम एक्टिंग करने के लिए मसलन मैं बैठा उनके साथ सीन करने के लिए, तो उनकी लाइनें भी मुझे याद थी, मैं यूं नीचे मुंह करता और उनकी लाइन भी बोलना शुरू होता।
हम्म।
एक दो दफ़ा वो इरिटेट हुई, उन्होंने मुझे कहा बेटा ये क्या कर रहे हो? मैंने बोला नहीं, वो असल में फर्स्ट टाइम मैं आपके साथ काम कर रहा हूँ और आप माशाल्लाह इतनी बड़ी स्टार हैं, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं किस तरीके से एक्ट करूँ और क्या करूँ, तो मैंने आपकी लाइंस याद कर ली।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
उन्होंने इतना मुझे वहाँ पर पैम्पर किया, उन्होंने मुझे इतने तरीके से अच्छे तरीके से समझाया, नहीं बेटा ऐसा नहीं होता, इस तरह से तो आप मेरा काम भी ख़राब कर देंगे और आप अपना भी।
हम्म।
तो फिर उसके बाद जब सेकंड सीन हमने किया तो जिस तरीके से उन्होंने मुझे समझाया तो मैंने वैसे ही किया, तो उनका भी काम अच्छा हुआ, मेरा भी काम।
हम्म।
लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि यार बेटा आप में शौक बहुत है और इसी तरीके से लगन के साथ और काम करते रहें तो बहुत आगे जाएंगे।
हम्म। हम्म।
मैं thank you, बस आप सीनियर्स की ही दुआ चाहिए और आप लोगों से ही हम सीख रहे हैं।
बिल्कुल।
और ये बात बिल्कुल ठीक है कि हम अभी सीख ही रहे हैं। अभी तो मैं कहता हूँ कि मुझे इतना सा सिर्फ काम के बारे में पता चला है कि ये काम है क्या, सीखना और समझना तो अभी बहुत दूर की बात है।
और सीखने वाली जो बात है वो सिर्फ मीडिया से नहीं, और भी बहुत सारी हमारी ज़िंदगी में चीज़ें होती हैं।
हम्म।
ये तो खैर हम मरते दम तक सीखते रहते हैं।
ये बात बिल्कुल ठीक है। देखें जिस तरह से all day is not a Sunday ना, हर डे एक नया दिन होता है और हम हर दिन कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं।
हम्म। बिल्कुल। सीखते हैं।
तो इसी तरीके से हम हर डिफरेंट डिफरेंट सेट पे और डिफरेंट डिफरेंट आर्टिस्ट के साथ हम सीख रहे होते हैं, चाहे सीनियर हो, चाहे वो हमारा को आर्टिस्ट हो या वो जूनियर आर्टिस्ट हो।
हम्म।
अच्छा, मैं जूनियर आर्टिस्ट कहता हूँ, आप समझ जी बिल्कुल, वो
जूनियर आर्टिस्ट बहुत अच्छी बात है। मैं इस पे एक बात शो कर भी चुकी हूँ जूनियर आर्टिस्ट पे, वो जो एक्स्ट्रास वर्ड है वो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, और मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ एक्स्ट्रास वर्ड नहीं यूज़ किया करें, अच्छा नहीं लगता।
हाँ बहुत बुरा लगता है मुझे भी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जूनियर एक्टर्स आप कहने तो अच्छा है।
इसी की मैं एक बात बताता हूँ आपको। जब हम मोइन भाई के साथ मैंने एक प्रोजेक्ट किया हरियाले बनने, आ, बहुत क्लिक हुआ। अब मैं जब वो आ, एक प्रोजेक्ट से मैं फारिग हुआ था तो उसके बाद मुझे मोइन भाई का तो मैं बहुत डाई हार्ड फैन हूँ, तो मुझे बस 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 इट्स बस अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे।
हम्म, कौन नहीं फैन उनका वैसे। <laughs> आमीन।
तो मैं एक प्रोजेक्ट, मैं जब वहाँ पर उनसे मिलने गया, एक मेकअप आर्टिस्ट हुआ करती थी वहाँ पर, आ, तो उनसे मैंने कहा कि मुझे मोइन भाई से मिलना है।
हम्म।
तो वो मेरे साथ सेट पे भी थी, तो उन्होंने कहा अच्छा आप हमारे साथ सेट पर आ जाइएगा, मैं आपको बुलाऊंगी और मैं मिला मिलवा दूंगी आपसे। मैंने कहा मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मैं मिलने गया तो मोइन भाई ने आप यकीन नहीं माने, वो करेक्टर मुझे दिलवाया उन्होंने। वो उसमें प्रोजेक्ट कर रहे थे तो उनकी याददाश्त चली जाती है, वो गिरते हैं तो वो लड़का बन जाते हैं इलाके के और चोर बन जाते हैं, चोरियां करते हैं।
हम्म।
तो मैं गया तो उन्होंने मुझसे पूछा बेटा क्या करते हो?
हम्म।
मैंने बोला सर एक्टिंग करता हूँ और अभी आजकल एक प्रोजेक्ट ये ज़िंदगी है वो कर रहा हूँ। तो उन्होंने बोला ऑडिशन दोगे ज़रा यहाँ पे?
हम्म।
मैं ठीक है सर देता हूँ। तो उन्होंने जो डायरेक्टर थे अशान भाई, उनसे मुझे इंट्रोड्यूस करा। उन्होंने बोला बेटा ये एक करेगा मेरे साथ अब करेक्टर।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो मैं आपको ये कह रहा था कि उनके साथ भी सीखने को मुझे बहुत अच्छी सारी चीज़ें मिली, उन्होंने बहुत कुछ सिखाया।
बिल्कुल।
उनसे जो मैंने सीखा, उन्होंने सबसे पहले मैंने जो चीज़ सीखी एक्स्ट्राज वाली बात, तो उन्होंने मुझे एक बात बताई कि यार आर्टिस्ट कोई भी छोटा बड़ा नहीं होता, आर्टिस्ट आर्टिस्ट होता है, चाहे वो जूनियर आर्टिस्ट हो, चाहे वो आपका को आर्टिस्ट हो, चाहे वो सीनियर आर्टिस्ट हो, हर बंदा अपना काम कर रहा है।
हम्म। सीनियर हो। बिल्कुल।
बस ये इज्जत है जो अल्लाह ताला ने किसी को थोड़ी ज़्यादा दे दी, थोड़ी सी कम थोड़ी।
वाह।
तो उन्होंने ये चीज़ मुझे बताई थी, तो उसके बाद से वो बात मैंने अपने दिमाग में लिख ली है, तो मैंने वो वर्ड ही ख़त्म कर दिया है एक्स्ट्राज वाला।
ज़बरदस्त। हम्म।
तो जो होता है वो जूनियर आर्टिस्ट होता है, बस आर्टिस्ट आर्टिस्ट है,
ज़बरदस्त, बिल्कुल ज़बरदस्त। सही बात है, चाहे वो छोटा बड़ा हो लेकिन आर्टिस्ट है।
सब अपना काम कर रहे हैं ना, कोई अच्छा कर रहा है कोई बुरा कर रहा है, लेकिन कर रहे हैं सब काम, बस अच्छा कर रहे हैं सब।
हम्म। <laughs> बहुत अच्छी बात है।
जी जी
तो अभी जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं ऑन एयर हैं?
जी बिल्कुल ऑन एयर है, अभी ऑन एयर है जो मैंने अभी बताया कि फैसल भाई के साथ लोग क्या कहेंगे, उसमें बहुत अच्छा कैरेक्टर है,
कौन कौन से ऑन एयर प्रोजेक्ट? हाँ हाँ। पॉजिटिव है नेगेटिव है?
पॉजिटिव है, बहुत अच्छा है, नेगेटिव नहीं है।
पॉजिटिव है।
उसमें फैसल भाई का एक एजाज असलम साहब की डेथ के बाद तो उनका एक दोस्त जो होता है वो मैं कैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ, उनके ऑफिस में उनके साथ होता है, वो अपनी बातें काफ़ी शेयर कर रहे होते हैं, तो वो एंड तक है।
हम्म। हम्म। अच्छा सही। हम्म।
अच्छा, उसके अलावा उड़ान अभी किया है, वो भी एक निजी चैनल से, उसमें थोड़ा सा नेगेटिव थोड़ा सा कॉमेडी टाइप था, लेकिन बड़ा इंजॉय किया मैंने उसको।
हम्म। हम्म।
डायरेक्टर शकील अहमद थे, उन्होंने बड़ा अच्छे तरीके से काम मुझसे निकलवाया किया और बहुत अच्छा उसका रिस्पॉन्स भी रहा।
निकलवाया।
और एक और अभी चल रहा है, बल्कि वो ख़त्म ही हो गया है, बिखरे मोती, उसमें यासिर नवाज साहब के साथ था मैं, लेकिन वो ज़रा करेक्टर मसलन समझ लें ऐसा कहते हैं मिडिल क्लास फैमिली का था, थोड़ा सा ड्रग एडिक्ट और नशे और इस टाइप का था, लेकिन वो भी बहुत अच्छा था, उसमें मैंने बड़ा इंजॉय किया।
हम्म। ज़बरदस्त। हम्म। हाँ। अच्छा ही है ना वो तो कैरेक्टर है आपका ज़ाहिर है।
हाँ, वो उसमें बड़ा मज़ा आता है कि जब आप जो आप जिस तरीके के ना हो ना, मसलन मेरी लाइफ ऐसी नहीं है कि मैं कोई नशा या कुछ नहीं करता, लेकिन जब आप वो करेक्टर प्ले करें तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं, वो बड़ा डिफरेंट एक एक्सपीरियंस भी होता है आपके साथ, तो वो मुझे बड़ा डिफरेंट एक्सपीरियंस भी रहा।
हम्म।
उसमें कुछ चीज़ें नशे की भी पता चली कि अच्छा ये चीज़ें भी होती हैं, तो वो सीखने को मिला उसमें।
हम्म। हम्म।
शाहिद शफात साहब थे उसके डायरेक्टर, और बहुत अच्छा उन्होंने काम लिया हमसे।
हम्म। अच्छा, खुद को वैसे नेगेटिव कैरेक्टर ज़्यादा करना पसंद है या पॉजिटिव?
अगर सच बात पूछें तो जैसा मैं लवली लाइवली हूँ ना, मुझे कॉमेडी करने में बड़ा मज़ा आता है, सीरियस।
ऐसा। इस तरह।
एक बड़ा अच्छा वाकया बताता हूँ। एक प्रोजेक्ट के कर रहा था मैं, लविंग गुलशन बिहार, तो उसमें जो शुरू में डायरेक्टर थे अमजद हुसैन साहब, उन्होंने मुझे मसलन यूँ बॉन्ड करके रखा हुआ था कि सिर्फ स्क्रिप्ट टू स्क्रिप्ट चले, तो फाइव एपिसोड तक मैं सिर्फ ऐसे बंद चल रहा था उसमें।
हम्म।
अच्छा, उसमें मेरे एक जो को एक्टर थे वो लिविंग लेजेंड इस्माइल तारा साहब थे माशाल्लाह, और उनके साथ काम करना, और अगर आपके साथ पास सिंबती जुमले ना आ रहे हो आपको, तो मसलन वो आपके ऊपर हावी होते हैं।
जी। हम्म।
अच्छा, पांच एपिसोड्स के बाद ऐसा हुआ कि माशाल्लाह एक हमारे बड़े अच्छे डायरेक्टर हैं सलीम गांची साहब, वो उसके डायरेक्टर हुए, और उन्होंने फिर मुझे जब फर्स्ट सीन करने के बाद उन्होंने मुझे बोला नहीं यार बेटा तू बहुत टैलेंटेड है, तेरे में बहुत स्पार्क है, ठीक है सर।
हम्म। हम्म।
उन्होंने बोला यार मैं तुझे फ्री हैंड देता हूँ, स्क्रिप्ट पढ़, स्क्रिप्ट के बाद जो चीज़ें वो तुम करो, ठीक है।
ज़बरदस्त।
उन्होंने मुझे स्पेस दिया।
हम्म।
अब वो स्पेस के बाद अगर मेरा करेक्टर यूं चल रहा था ना, तो वो करेक्टर यूं आ गया। अब को एक्टर आपके साथ जब इस्माइल तारा साहब हो और फिर जब अंदर से आपके सिंपैथी वाले वर्ड्स निकल रहे हो और जो आपको पता है कि यार इस ट्रैक पे आपने चल रहा है, तो उसको काम करने में बड़ा मजा आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप यकीन नहीं माने, सलीम गांजी साहब ने मेरा उसमें कैरेक्टर बढ़ाया, कैरेक्टर बढ़ा और एंड तक मैं उसमें गया, जितना मेरा कैरेक्टर था वो बढ़ा और फिर वो कैरेक्टर बड़ा क्लिक भी हो गया।
हम्म। अच्छा।
तो उसमें मेरा जमशेद नाम था और मैं एक मिडिल क्लास फैमिली का था और बस बड़ा उसमें मुझे बड़ा मजा, कॉमेडी मुझे बड़ा मजा आता है करने में, कॉमेडी में मजा आता है, लेकिन सीरियस भी मैं कर रहा होता हूँ, सीरियस एक्टिंग भी बड़ी मजी है वो, लेकिन उसको थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ता है अपने आप को, लेकिन कॉमेडी में ज़्यादा मज़ा आता है।
हम्म। कॉमेडी में मज़ा ज़्यादा आता है। हम्म। हम्म। कंट्रोल करना पड़ता है।
बाकी इसके अलावा फिल्म विल्म्स की तरफ भी जाने का बहुत शौक है मुझे।
बताएं, कुछ है अभी लाइनअप है?
अभी कुछ चीज़ें की भी तो हैं, लेकिन ऑडिशंस भी मैंने दिए, लेकिन अभी तक कहीं से कोई कॉल नहीं आई। लेकिन मुझे बड़ा शौक है बड़े स्क्रीन पे बड़े पे काम करने का, बहुत ज़्यादा शौक है।
अच्छा। बड़ी नहीं नहीं, इंशाल्लाह ज़रूर कॉल भी आ जाएगी।
इंशाल्लाह।
जब इतना काम कर लिया है माशाल्लाह से, तो उसका भी वक्त आ जाएगा।
हाँ, हर चीज़ का मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि हर चीज़ का एक वक्त होता है, अल्लाह ताला ने एक टाइम रखा हुआ है।
हर चीज़ का। बिल्कुल।
जहाँ से स्टार्ट लिया था, अगर मैं उस पीछे देखूँ तो आज जिस जगह पर हूँ तो बस यही कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला के बाद मेरी वालदा की दुआ है कि मैं यहाँ पे यहाँ तक पहुँचा हूँ।
तो बहुत कुछ है। बेशक ये तो है। वालदा की दुआ तो अ, आप कुछ कह ही नहीं सकते ना, वो तो आप आप तो किसी और की वालदा की भी दुआ ले लो तो वो भी लग जाती, किसी की भी लग जाती, कहीं भी कोई भी हो सकता है वो, है ना।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, वही आपको आगे लेके जा रही होती है। बिल्कुल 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 ठीक है। हम्म।
चलें इसी बात से हम कंटिन्यू करेंगे, टाइम हो गया एक ब्रेक का। <laughs> तो जी व्यूअर्स, हमारे साथ हैं अफनान, बड़े मज़े मज़े के अपने कैरेक्टर्स बता रहे हैं और जो उनके एक्सपीरियंसेस हैं वो भी हम अभी उनसे पूछेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, लेते हैं एक ब्रेक।